Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है है उसमें डिसकस करेंगे वरक्षीट नमबर 82, 4 क्लास 9th विशे हिंदी है और ये वरक्षीट आपके लिए 3rd of February 2022 के लिए शिडियूल की गई है आज की जो वरक्षीट स्टूडेंट्स उसमें हम जो हमारी एकांकी है वरक्षीट की हड़ी उसी को हम आगे कंटिनू करते हुए पढ़ेंगे तक हम पढ़ चुके हैं कि किस तरह से जो राम सवरूप है उनकी लड़की को उमा है उसको लड़के वाले देखने के लिए आ रहे हैं और किस तरह से वो लोग जो है क्या कर रहे हैं तैयारिया कर रहे हैं उनके वैलकम के लिए और जिस तरह उनकी बाते हमने सुनी हमने देखा कि जो लड़के वाले हैं वो जो है क्या है वो रूडिवादी सोचके हैं यानि उनको लड़की जो है वो पढ़ी लिखी नहीं चा तो यहां तक हम पढ़ चुके थे, वक्षी शूकरने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीचे, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए, तो देखे क्या दिया गया है, रीड की हड़ी एकांकी के इतना भाग हम पढ़ चुके हैं, उसको हमें यहां पर अपने शब्दों में लिखना है, एक्स्प्लेइन करना है, तो आईए देखते हैं, तो यहां से लिखेंगे, आज रामसवरूप के घर में लड़की देखने आ रहे हैं, उनकी बेटी उमा को देखने और उन लड़क अपने घर में सभी को मना कर रखा है कि कोई उमा की पढ़ाई का जिक्रे नहीं करेगा, ठीक है, तो यहां तक हमने इसको जो है देखा है, उसके बाद देखें, नेक्स्ट वक्षीट में क्या दिया गया है, रामसवरूप, हाँ हाँ, आईए आईए, तो अब यहां पर क्य बहुत ज्यादा चालाक लग रहे हैं, ठीक है, बहुत चतुर है, आवाद से मालूम होता है कि काफी अनुबवियों और फितरती महाश्य है, फितरती यानि जो चालाक होते हैं, ठीक है, उनको कहा जाता है, तो आवाद से ही जैसे बोलने से ही पता लगता है कि बहुत तेज इंसान है तो ऐसा जो है यहाँ पर नजर आ रहा है उनका लड़का कुछ खीस निपोरने वाले नो जवानों में से है तो उनका लड़का कैसा है खीस निपोरने यानि जैसे किसी बात पर जैसे शर्माने वाला जो है इस तरह का दिखाई दे रहा है आवाज पतली है और खिश्याट बरी है जुकी कमर इनकी खाशियत है तो कमर भी कैसी है कमर भी उसकी जुकी हुई है राम स्वरूप अपने दोनों हाथ मलते हुए है है इधर तश्रीफ लाईए इधर बाबू गोपाल परशाद बैठते हैं मगर बेंथ गिर पड़ता है अब राम स्वरूप जो है वो उनके आप कह सकते हो वैलकम में जो हलीन हो जाते हैं उनको बिठाते हुए कहते हैं कि आप इधर तश्रीफ लाईए यहाँ पर बैठ जाईए और लेकिन जो बेंथ है वो गिर जाता है बेंथ का मतलब क्या है बेंथ का मतलब है जो लकड़ी उन्होंने सहरे के लिए ले रखी है वो जो है गिर जाती है राम स्वरूप यह है बेंथ लाईए मुझे दीजिए कोने में रख देते हैं सब बैठते हैं मकान ढूनने में तकलीफ तो नहीं हुई तो राम सरूप जो है वो उनसे पूछते हैं जैसे कि एक समान के रूप में पूछा जाता है कि आपको हमारे घर तक आने में कोई परेशानी तो नहीं हुई गुपाल प्रसाद कहते हैं खखार करें थोड़ा खास कर नहीं, तांगे वाला जानता था और फिर हमें तो यहां आना ही था रास्ता मिलता कैसे नहीं राम सोरूप, हाँ हाँ यह तो बड़ी बहरवानी है आपकी मैंने आपको तकलीफ तो दी ठीके, कि मैंने आपको तकलीफ दी है, गुपाल प्रसाद कहते हैं, अरे नहीं साहब जैसा मेरा काम, वैसा आपका काम यहां पर जैसा मेरा काम, वैसा आपका काम का मतलब क्या है, कि आप अपनी लड़की के लिए, जो है कस्ट कर रहे हो, और हमें अपने लड़की के लिए हम आए हैं आखिर लड़के की शादी तो करनी ही है बलकि यों कहिए कि मैंने आपके लिए खासी परिशानी कर दी तो फॉर्मल्टी चल रही है दोनों तरफ से ठीक है रामसरुप कहता है हाँ हाँ यह लीची आप तो मुझे काटों में घसीटने लगे हम तो आपके हैं सेवक ही हैं थोड़ी देर बाद लड़के की और मुखातिब होकर मुखातिब यानि उसकी तरफ देखते हुए और कहिए शंकर बाबु कितने दिनों की चुटिया है शंकर जी कॉलेज की चुटिया नहीं है वीकेंड में चला आया था रामसरूप कहते हैं आपके कोर्स खतम होने में तो आप साल बर रहा होगा तो वो जो है डॉक्टरी का कोर्स कर रहे हैं तो उसके बारे में पूछते हैं कि आपका जो कोर्स है उसको खतम होने में अभी साल बर रहा होगा शंकर जी यही कोई साल दो साल साल दो साल राम सवरुप थोड़ा सा जो है उसे पूछने की कोशिश करते हैं कि साल दो साल त्योंकि जैसे उन्होंने पूछा होगा तो बताया होगा उनको कि साल भर रहता है अब वो साल दो साल कह रहा है तो इस पिर राम सवरुप थोड़ा सा हिचके चाते हैं शंकर फिर जवाब देता है, हाँ हाँ, जी एक आत साल का मार्जन रखता हूँ, मार्जन क्या होता है, गैप होता है न, कि जैसे होता है कि एक साल रहता है तो दो साल बता रहा है, दो साल है तो तीन साल बता दिये तो कह रहा है कि एक साल का गैप लेके चलता हूँ, बात यह ह गुपाल प्रसाद अब इस बात का जवाब देते हैं कि साहाब यह है शंकर एक साल बिमार हो गया था क्या बताएं इन लोगों को इसी उम्र में सारी बिमारियां सताती हैं एक हमारा जमाना था कि स्कूल से आकर दरजनों कचोडियां उड़ा जाते थे मगर फिर जो खाना खा कचोडियां उड़ा जाते थे यानि जो है बहुत सारी कचोडियां खा जाते थे मगर यानि और जब खाने का टाइम होता जब शाम को जैसे खाना खाते हैं तो फिर भी हमें भूख लगी होती थी और तुलना क्या कर रहे हैं कि आजकल के बच्चे कुछ अच्छा खानी रह हैं और हमारे समय में हम जो है बहुत जादा खाती थी राम सवरुप कचोडियां भी तो उस जमाने में पैसे की दो आती थी तो राम सवरुप जी क्या कहते हैं कि उस समय कचोडियां भी जो है जो पैसा है उसकी जो है क्या आती थी दो आती थी तो इस तरह से यह लोग क्या करते हैं अपना समय और जो पुराना समय है उसकी तुलना कर रहे हैं नीचे लिखे गए प्रश्णों के माध्यम से अपनी समझ को जाचिए अब यहां पे आपको तीन प्रश्ण दिये गए हैं वन बाई वन हम इनको डिस्कस करेंगे प्रश्ण एक है खीस निपोरना का अर्थ है लज्जा का भाव प्रकट करते हुए दाथ दिखाना इससे संबंदित देखी या सुनी कई किसी गटना के बारे में संक्षेप में लिखे तो एक बार मैं और मेरे पिताजी दोनों ट्रेन से जा रहे थे तभी एक चोर ने हमारे सामने एक व्यक्ति की जेब से पैसे निकाल लिए और जब उसने देखा कि हमने उसे देख लिया है तो वह खीस निपोरने लगा प्राशने दो है एक आंकी के उपरियुकत अंश को पढ़कर बाबु गोपाल प्रसाद और शंकर के सभाव के बारे में आपको क्या पता चलता है लिखे तो आंसर लिखेंगे बाबु गोपाल प्रसाद और शंकर की आँखों से लोक चतुराई टपकती है आवाज से मालूम होता है कि काफी अनूभवी और फितरती महाशा है शंकर कुछ खीस निपोरने वाले नोजमानों में से है और आवाज पतली है दोनों ही रूडिवादी सोच रखती है तो ये जो है हमें उपर के आंश को पढ़कर पता चला नेक्स देखे प्रशन तीन रामसरूप के समाध या बातों से चापलू से और दिखावा ज़लक रहा है आपके विचार से वह ऐसा क्यों कर रही है तो रामसरूप जो है गोपाल प्रसाद और उसके लड़के को उनकी सोच के कान खास पसंद नहीं करते थे लेकिन अपनी बेटी के भविश्य को देखते वे वह उसकी शादी गोपाल प्रसाद के बेटे से कराना चाहते थे क्योंकि एक तो वो डॉक्टरी कर रहा था दूसरा उनकी आर्थिक स्थी अच्छी थी तो जो है इसलिए रामसरूप गोपाल प्रसाद और उसके बेटे की चापलूसी कर रही है कि कहीं वह लोग मना न कर दे यानि उनको उनकी बातों में तो कोई जो है खास उनको जो अच्छे नहीं लग रहे थे वह जिस तरह से उनकी सोच थी लेकिन बस जो पैसा है वो चीज उन्होंने देखी कि जो लड़का है वो भी अच्छा पड़ा लिखा है ठीक है कि कोई बात नहीं अगर वो लोग बेटी को आगे नहीं पड़ाएंगे तो उसका भविश्य देखते वे उसने इस तरह का समझ कर लिजी तो थैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वरकशीट के साथ